Welcome back guys to a new video. और ये मैं, ये पहला वीडियो है मेरा Watercolor ट्यूटोरियल पे। तो देखिए साइड में पहले जो मैं पेपर यूज़ कर रहा हूँ ये दिखा देता हूँ, ये हैंडमेड पेपर है। दूसरी तरफ, दोनों ही तरफ ये रफ़ है पेपर और थोड़ी कॉस्टली है, तीस रुपया ये जो एक रोल है, ये पूरा रोल जो मैं दिखा रहा हूँ, ये एक पूरा रोल है, ये पूरा रोल तीस रुपया का है। बहुत कॉस्टली है हमारे यहाँ पर, बाहर से लेने पे कम हो सकता है। और ये जो कलर मैं यूज़ करता हूँ दिखाता हूँ, कैमलिन का जो आर्टिस्ट Watercolor है, बहुत ही अच्छी तरीके से बिहेव करता है इस पेपर में। और ये पेपर तो मतलब क्या ही बताऊँ, ये पेपर बहुत ही अच्छा है Watercolor के लिए। और भी एक पेपर है कार्टिस, जो मैं ये पहले यूज़ कर चुका हूँ, पर मैंने थोड़ा ट्यूटोरियल के लिए ये पेपर ठीक समझा क्योंकि स्प्रेड बहुत अच्छा होता है। और आज के पहले वीडियो ट्यूटोरियल जो है वो स्प्रेड में ही है। वो आर्टिस्ट, आर्टिस्ट कलर जो है बहुत अच्छी तरीके से स्प्रेड होता है। देखा तो पहले साइड के लिए जो ये ग्रीन मैं यूज़ कर रहा हूँ, ग्रीन उसके साथ थोड़ा कोबाल्ट ब्लू। ये तो मैं जस्ट ट्यूटोरियल दिखा रहा हूँ आपको। जब कोई भी Watercolor ड्राइंग स्टार्ट करते हो ना, हमेशा एक कलर का लाइट वर्जन से शुरू करना। उससे कहते हो कहता क्या होता है, जो पिक्चर की जो लाइट एंड शेड जो इफेक्ट होता है वो बहुत अच्छी तरीके से खिलता है। डिफरेंट इन दोनों पेपर में वो अगली वीडियो में मैं आप बता दूंगा, डिफरेंट बहुत है, पर ये पेपर बहुत अच्छी तरीके से बिहेव करता है इन Watercolor पे। और ये हर आर्टिस्ट, जो बड़े आर्टिस्ट होते हैं, वो हर वक्त ये पेपर बहुत अच्छी तरीके से रिकमेंड करते हैं, क्योंकि वो भी जानते हैं कि बहुत अच्छी तरीके से बिहेव करता है। साइड का जो पिक्चर ट्री का एक शॉर्ट ट्री वो जो है वो मैंने पहले से ही लाइट टोन से करवा हुआ रखा है। और इसके बाद जो टोन मैंने दिखा, मैं दिखाता हूँ, बहुत अच्छी तरीके से काम करता है वहाँ पर। ये जो ब्रश है, ये ब्रश नंबर ज़ीरो का है, देख सकते हैं, कंपनी भी है, ब्रांड सोनाली ब्रांड का है, और ये भी कॉस्टली है। ये अब कैसी प्राइस, अब तो मुझे नहीं पता कितने प्राइस का है, पर बहुत अच्छी तरीके से ये काम करता है। ये आप जो यूज़ करते हैं टोन के लिए, ये बहुत अच्छी तरीके से होता है।
ट्री ट्री करने के लिए पहले तो आपको ट्री का लाइट शेड लेना चाहिए और मैं ये सिर्फ एक रफ ट्री दिखा रहा हूँ। लाइट एंड शेड की ट्री वो जब मैं एक ड्राइंग करके दिखाऊँगा तब आपको समझ में आ जाएगा। ये जस्ट एक स्मॉल लैंडस्केप स्मॉल ट्री के लिए ये अच्छा है। सिर्फ टोन जो है वो आपको ख्याल में रखना चाहिए, डीप लाइट टोन आपको मेंटेन करना होगा खुद ही। ट्री और एक ट्री में, ये तो मैं रफ बता रहा हूँ, पर एक ट्री में हर जगह आप टोन नहीं लगा सकते, कुछ कुछ जगह आपको छोड़ देना चाहिए लाइट के लिए, डीप लाइट आपको दिखाना चाहिए। उसमें क्या होता है, पिक्चर का जो रियलिस्टिक हो जाता है पिक्चर। रेड से आपको ये इसका थोड़ा ब्लैक ब्लैक ये यहाँ पर आप जो इसका पेड़ का जो नीचे नीचे वाला हिस्सा है यहाँ पर थोड़ा ब्लैक यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर डार्कनेस समझाने के लिए हर जगह लाइट। और मैं आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर थोड़ा एक जगह जगह पे ही लाइट यूज़ कर रहा हूँ। और ये जो साइड वाला ये जो है, ये आपको ये समझने के लिए कलर स्प्रेड कैसे होता है। एक कलर के देने के बाद इसको बहुत कम वाटर से आपको वॉश करना है उसके अंडर से, तभी वाटर अच्छी तरह से स्प्रेड होगा। पर कार्टिस पेपर में ये बिहेव थोड़ा मतलब ये एकदम से बिहेव बहुत कम करता है, ये वो बहुत जल्दी सूख जाता है। इसके लिए छोटा मोटा ट्री आपको करने लेना चाहिए बहुत। ये तो मैं हैंडमेड पेपर में बहुत जल्दी तरीके से कर रहा हूँ, पर ये मैं बहुत स्लोली भी कर सकता हूँ क्योंकि सूखता नहीं है जल्दी। कार्टिस पेपर में क्या होता है, बहुत जल्दी से सूख जाने के लिए वो जो आपका पिक्चर होता है ना, उसका स्टेबिलिटी बहुत कम हो जाता है। यहाँ पे दिखा देता हूँ ट्री कैसे होता है।
मेरा पहले वाला जो ट्री वाला वीडियो था वो में थोड़ा सा क्या हुआ, वो लाइट का जो है प्रॉब्लम हो गया, पर मैं वहाँ पे भी लाइट नहीं दिखाना चाहता था। एक पूरा फुल लैंडस्केप करने के बाद आपको लाइट समझ में आएगा। यहाँ पर मैं जो दिखा रहा हूँ कलर स्प्रेड, ये आपको ख्याल में रखना चाहिए पहले ट्यूटोरियल में ही। आज के लिए बस इस, बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.